कि यह सर वेलकम आफ्टर दे ब्रेक कि आज यू आल नो सिलिबिस हमारा खतम हो चुका है एक छोटा सा पाट बचता है और एक स्टूरी वाला पाट बचता है जहां पे आपको एक लिडिल मोटिवेशन है राइट बाकी तो हम लोग ने सब कुछ कर लिया है आज इस पर्टिक क्या करते हैं डिसकस करते हैं एक एक एबी सी एनलिसस तो सबसे पहले मैं आपको दे रहा हूँ एबी सी एनलिसस मलिक एबी सी एनलिसस, DTN इंटरनाशनल टैक्स, CA फाइनल एंड CMA फाइनल्स for the purpose of May 24, yes or no, or June 24 attempt के लिए, तो जितने भी बच्चिये May 24, June 24 वाले हैं उनके लिए ये ABC एनलिसस है, मोटे मोटे तौर पे नवंबर के लिए भी ये ही रहेगा, बढ़ नवंबर के लिए मैं फिर से अलग से निकाल दूँगा, अब ABC एनलिसस का मतलब क्या होता है, कि भीया जो extremely important topic है, yes, मतलब जो आएंगे ही आएंगे, और दूसरे not so important है, पर उसमें से भी कुछ चीजे आएंगी, तो मैं topic wise आपको अलग-अलग कर देता हूं, right, topic wise मैं आपको अलग-अलग कर देता हूं, सबसे पहले, जो important part में लिख रहा हूं, मतलब मान के चलो कि आपका मोटे मोटे तौर पर जो paper आएगा, वो तो इसी से बनने वाला है, जो मोटे मोटे तौर पर paper आएगा, वो आपका इसी से बनेगा, तो सबसे पहले हम बात करते है, tax calculation की, जी हां, मैं tax calculation की अगर बात करूँ, तो आपके लिए सबसे important, extremely important, इस बार 115, BAC, BAD, BAE, BAE, बिल्कुल extremely new ह है, तो इसके आने के chances जादा है, BAC आने के chances है, BAB आने के chances है, तो मुझे लगता है कि यह सारी चीज़े आपको पूछी जा सकती है, आपको normal tax तो आना ही चाहिए, और surcharge related question आपको आ सकता है, yes, तो basic calculation में इतना पढ़के जाना, इसके अलावा, assessment year, previous year के exception आपको पूछे जा सकते हैं, और assessi का definition आपको पूछा जा सकता है, as a part of theory, तो chapter number one के अंदर में आपको इतनी चीज़े काम की है, इसके बाद अगर मैं chapter number two की बात करूँ, जो मुझे लगता है बहुत important है, वो है ROI, yes, return of income आपके लिए important है, जिसमें से सबसे पहले, updated ROI का content आपके लिए काम का है, पैन से related content काम का है, क्योंकि पैन से related content के अंदर में amendment है, तो updated return का concept काम का है, पैन से related content आपका काम का है, 234A, interest जो है, वो आपके काम का बनता है, 139 and 139.1 that is due date of filing return आपके काम का है, तो इतनी चीज़े आपने ROI के अंदर में पढ़के जानी है, तीसरी चीज़ अगर मैं बात क capital gain की, यहां capital gain chapter बहुत ही important बन जाता है, capital gain के अंदर में एक आपका capital gain का computation तो बिल्कुल आपका है ही, इसमें कोई doubt है नहीं, यह तो आपको basic पता होगा, इसके अलावा 54, 54 EC, 54 F, exemption के अंदर में मुझे लग रहा है 3, इसके अलावा 1034A वो buyback वाला जो अपना provision है, वो और 1043 मुझे लग रहा है इतनी चीजे आपके exemption वाले पार्ट के अंदर में important है, इसके बाद अगर मैं बात करूँ special transactions की, वो नहीं आते है special transaction in capital gain, conversion of capital asset into stock and trade, तो पहला मेरे को लगता है conversion of capital asset into stock and trade वाला provision आपको 452 के उपर question आ सकता है, 45 4 plus 9B वो आपका dissolution वाला जो concept है, इसके उप आपको question आ सकता है, 50 B that is slum sale वाले content के उपर आपको question आ सकता है, right, slum sale वाले content है इसके उपर आपको question आ सकता है, 50 C and 50 AA, 50 C वा मतलब वो आपका full value of consideration कैसे determine करते हैं, वो हर question में adjustment रहता ही रहता है, and 50 AA is bar units of mutual fund को लेकर के adjustments है, तो वो आ सकता है, 51 for feature of advance को लेकर के point है, तो वो आपको आ सकता है, तो मतलब capital gain में मुझे लगता है, मोटे मोटे तौर पर इतना transaction आपको पूछा जा सकता है, yes, इतना transaction आपको पूछा जा सकता है, capital gain के बाद, आपका next chapter बनता है, भाई साब PGBP, PGBP के अंदर में, मैं obviously expect कर रहा हूँ, total income, मतलब total income वाला जो question होगा, यह PGBP के साथ mix करके आपको दिया जाएगा, इसके अलावा, section 32, 32, 1, 2A, that is additional depreciation वाला concept, मुझे लगता है इस बार आपको एक depreciation का concept दिया जाएगा, जहां पर आपको यह test किया जाएगा, that depreciation तो 115 BAC में available है, additional depreciation available नहीं है, तो आपको with 115 BAC, without 115 BAC पे एक question आ सकता है, ठीक उसी तरीके से section 35 मतलब scientific research, यहाँ पे भी in-house research जो है, वो तो 115 BAC में भी मिल जाता है, पर donation to other नहीं मिलता, तो एक question ऐसा expect कर रहा हूं, with BAC, without BAC वाला, एक question यहाँ पे expected है, फिर आता है आपका 35 AD, यह तो option जो आपको मिलेगा, यह opting out वाला ही मिलेगा, तो यह option आपको पूचा जा सकता है, 41 1 का reference हो सकता है, 43 B का MSME वाला content आया है, यह MSME वाले part का एक amendment आया है, वो आपको पूचा जा सकता है, 43 B के अंदर में, इसके अलावा 37 के अंदर में आपको amendment आया है, याद करो क्या compounding of offense in India, outside India, यह अगर आप दे रहे हो, लेकिन दूसरा वाला इसे law case आप से accept नहीं कर सकता, तो वो भी disallow करना पड़ेगा, फिर एक section 28 के अंदर का, जो gift वाला provision है, रीडवित 194R का एक combined question में expect कर रहा हूं, मतलब किसी business को gift मिला, perquisite मिला in business, और सामने वाला देते वक्त उसे TDS deduct करेगा, तो ऐसा एक question combined वाला में expect करके चल रहा हूं, येस, otherwise मैं section 28 को important में रखता नहीं हूं, पर इस बार मुझे ऐसा लग रहा है कि section 28 में आपको income करके TDS के साथ जोड़ करके question दिया जा सकता है, येस, इसके अलावा, इसके अलावा, एक film producer का concept देख करके जाईएगा कि expenses कैसे book किये जाएंगे, especially OTT से related question आ सकता है, काफी time हो गया, इसके ओपर question नहीं आया है, तो आपको एक question इसके ओपर बन सकता है, येस, ओनो, आपको एक question इसके ओपर बन सकता है, फिर वो जो important वाली चीजे है, that is 40A2, 40A3, yes, फिर, you know, 44AD, 44ADA, 44AE, ये तो definitely आपको पूछा जाही सकता है, 100% एक question आपको tax audit पे देखने को मिलेगा, tax audit के basis पे amendment हुआ है, जो amendment 44AD, ADA के अंदर में हुआ है, similar amendment आपको tax audit में हुआ है, याद रखना हमने tax audit chapter भी पढ़ा है, उसमें word to word synthesize करके लिखावा है, कब audit आएगा, कब audit नहीं आएगा, तो वो वाला content अपने एक बार पढ़के चल जाना, आपका काम हो जाएगा, yes, इसके अलावा मैं बात करूँ, charitable trust की, yes, charitable trust एक ऐसा point है, जो आपको आता ही आता है, इसमें सबसे पहली चीज़ आपको anonymous donation के बारे में पता करना है, येस, एक दूसरा आपको exit tax, 115 TD वाला जो प्रोविशन है, आपको exit tax पता करना है, registration वाले point से related आपको question आ सकता है, तो registration वाले point पे देख लेना, इसमें सबसे important एक general question आ सकता है, और general question में भी, what can be treated as application or not, इसके ओपर question आ सकता है, क्योंकि application में क्या application नहीं माना जाएगा, इस हाँ, you know, loan के amount से आपने को asset acquire किया है, तो आप उसको नहीं मान सकते है, हाला कि आप repay कर देते हो, फिर 11-5 से कुछ किया होगा, तो आप उसको नहीं मान सकते हो, हाला कि आप deposit, redeposit कर देते हो, वो वाले part नहीं आएवे हैं, तो वो आपको आ सकता है, yes, अच्छा जी, sir, इसके अलावा, मैं बात करता हूँ, TDS chapter की, TDS, TCS chapter के अंदर में, सबसे पहला question मैं expect कर रहा हूँ, TCS पे, 2061H के उपर, yes, मुझे लगता है, 1G, 1F, and 1H, TCS में इन तीन के उपर question आ सकता है, क्योंकि amendment है, तो मैं TDS से जाधा TCS में question expect कर रहा हूँ, इस बर, yes, इसके अलावा 194M, N, O, P, Q, R, S, यह second priority वाली चीज़े है, जो TDS के अंदर में पूछेंगे, और इसको mix कर जा सकता है, 206AB के साथ, मतलब वो twice the rate in the act, twice the rate in force वाला जो concept है, वहां के साथ इसको कुछ ना कुछ मर्ज करके पूचा जा सकता है, और कुछ conventional important है, कुछ तो conventional important है, मतलब जो हमेश पार्ट रहा है, C, H, I, J, A, I, A, Yes, C, H, I, J, A, I, A, यह वो वाले पाल्ट है, जो आपको conventionally बहुत ज्यादा पूचे गए, मतलब आप question है, उठाके देखोगे, इन पर maximum question आपको देखने को मिल जाएंगे, तो यह वो point है, जितना आपको TDS में मोटे-मोटे तोर पर पढ़ना चाहिए, Yes, अच्छा जी सर, इसके बाद मैं बात करता हूँ, transfer pricing की, transfer pricing के अंदर में सबसे पहले आपको associated enterprises का concept पढ़ना चाहिए, उसके बाद में TPO वाला concept पढ़ना चाहिए, उसके बाद में advance pricing agreement में आपको rollback वाला provision पढ़ना चाहिए, फिर TP के अंदर में आपक secondary adjustments आनी चाहिए, secondary adjustment के उपर, 94 भी 30% of EBITDA पूचा जा सकता है, 94 ANJA पूचा जा सकता है, TP से related इतनी चीज़े पूची जा सकती है, Yes, इसके बाद में, मैं NR taxation के अंदर में क्या expect कर रहा हूँ, NR taxation के अंदर में, मैं या तो पहला shipping, या तो aircraft के उपर question expect कर रहा हूँ, तो shipping या aircraft की income किस तरीके से determine की जा सकती है, मैं 44DA और 115A में, जो royalty नाम का concept है, इसके उपर एक question expect कर रहा हूँ, कि हाँ, इसके उपर एक question आपको generate हो सकता है, इसके अलावा, इसके अलावा, कौन कौन सी income, NR की exempt है, मैं उसमें 104D और 1023FE को expect कर के चल रहा हूँ, कि ये दो चीजे, NR के exemption वाले part में आ सकती है, फिर NR sportsman की income किस तरीके से निकाली जाती है, येस, प्लस 194E का एक mix question में expect कर रहा हूँ, तो NR sportsman को अगर को income generate हो रही है, और उसका TDS 194E के तहरे deduct किया जाता है, तो NR से related में इतना part expect कर के चल रहा हूँ, कि आपकी examination में मोटे-मोटे तौर पे आ स सकता है, DTAA के अंदर में, भिया, there is no DTAA, तो अब बताओ कितना relief मिलेगा, yes, मतलब हम बात कर रहा है, section 91, तो ये दो चीज आपको पूछी जा सकती है, NR के अंदर में, wherever DTAA के specific topic के अंदर में, अच्छा, model tax convention की अगर मैं बात करूँ, model tax convention आपको दिया गया था कि भिया, क tax convention, interpretation of tax treaty, interpretation of tax treaty और BEPS guideline, अगर मैं इन सब को मिला दू, तो मेरे को जो लगता है, वो लगता है, external aid to interpretation पढ़के जाना, वैसे मैंने, जित्ते लोगों ने अपने से class लगाई है, उनको already topic by topic, important, not important, already बताया है, still, जिनने class नहीं लगाई, बट मेरे को ऐसा लगता है, कि आपको यह पढ़के जाना चाहिए, external aid to interpretation आपको पढ़के जाना चाहिए, उसके बाद में, वियाना convention आपको पढ़के जाना चाहिए, उसके बाद में, आपको PE वाला article पढ़ना है, business profit वाला article पढ़ना है, independent professional service, independent professional service वाला article आपको पढ़ना है, and इसके अलावा, इसके अलावा, mutual agreed procedure वाला point आपको पढ़के जाना है, तो मेरे को लगता है, इन तीन chapter से, उसके बाद में, बैप्स की, अगर मैं बात तो बैप्स की को, आपको याद है, उन्होंने क्या दिये थे, कुछ हमें action plan दिये थे, तो action plan की अगर मैं बात करूँ, तो action plan number one, action plan number five, action plan number 12, आपको ये तीन action plan मेरे हिसाब से पढ़के जाने चाहिए, तो इन chapters में से इतना भी पढ़ लिया, तो काफी हो जाएगा, और की अगर मैं बात करूँ तो चार चीज़े पूछी जा सकती है, पहला business connection, दूसरा interest, तीसरा royalty और चौथा FTS, यादा रहे गया, तो इतनी ही चीज़े आपको पूछी जा सकती है, residential status में इतना पढ़के चल जाना, वो पोयम वयम का, अब वाला condition बस एक बार देखके चल जान तो वह जो आपका पोयम है, पोयम में जो आपकी अबोई के condition से वो एक बार देखकर के चल जाना काम हो जाएगा, बरबर, when it comes to penalty, when it comes to penalty, penalty के अंदर में आपने 270A, under reporting, mis reporting की penalty पढ़नी है, plus 276C, plus 276CC, right, plus 271B, plus TP related penalty, आपको पढ़के जानी है, इस penalty के अलावा, कोई भी penalty मत पढ़ना, लगभग चांस ले सकते हो, penalty में, लगभग आप मान करके चलो, आप चांस ले सकते हो, penalty में, when it comes to IFOS, आपने gift का provision पढ़ना है, क्योंकि gift के provision के exception वाले पाल्ट में amendment आया है, yes, plus आपको dividend नाम का concept पढ़ना है, plus LIP taxation, या दोगा तो हम लोग ने LIP taxation पढ़ा था, LIP taxation में amendment आया है, और ULIP वाला पार्ट भी आपको पढ़के जाना है, इसमें भी amendment आया था, yes, तो यह आपको चार से पाच चीजे आपको पढ़कर करके जानी है, किसके अंदर में, IFOS के अंदर में, ठीक है, अच्छा, रही बात exemption topic की, exemption topic में देखो, 10 AA मिर को ऐसा लगता है, क्योंकि 10 AA ही एक ऐसी चीज़ है, जो exemption के chapter में पूचा जाता है, तो यह आपको पूचा जाएगा तो जाएगा, अदर्वाइस कुछ जाएगा नहीं, राइट, इसके अलावा, इसके अलावा, अगर आप बात करें, हाँ जी, हाँ जी, इसके अलावा अगर आप बात करें, तो हम next topic में आते हैं, assessment procedure के, assessment procedure की अगर मैं बात करूँ ना बिटा, आपको 144 पूचा जा सकता है, 147 to 153 A पूचा जा सकता है, yes, so मेरे को 100% जो chances लग रहे हैं, आपको जो question आएगा, वो 147 से 153 A के उपर आएगा, 100% chances मेरे को जो लग रहा है, इसके बाद में अगर मैं appeal की ब आपको आ सकता है, ITAT में आपको पूचा जाएगा, power that is section 254 के उपर आपको एक question आ सकता है, बरबर 254 के उपर मेरे को लगता है, आपको एक question आ सकता है, अगर मैं revision की बात करूँ, तो मेरे को लगता है, 263 में भी उसमें भी आपको या दोगा doctrine of partial merger वाला concept, ठीक है, तो doctrine of partial merger वाला concept मेरे को लगता है, आपको पूछा जा सकता है, तो doctrine of partial merger वाला content अगर आपने पढ़ लिया, तो काम हो जाएगा, आपको कुछ और पढ़ने की ज़रूद नहीं पढ़ेगी, yes, rectification पर मैं कोई question expect नहीं कर रहा, फिर आता है आपका assessment of various entities, assessment of various entities, अब इसके अंदर में आपको बहुत सारी चीज़ा आती है, मुझे लगता है, सबसे पहला जो आपको question आ सकता है, वो आ सकता है, बहुत साल हो गया, आपको business test पर question नहीं आया है, और investment fund पर question नहीं आया है, तो business test या investment fund पर मैं एक independent art mark का question expect कर करके चल रहा हूं, already अपन आपको पूछी जा सकती है, तो बहुत इसी चाप्टर है, एक बार देख करके चल जाना, इसपूट रिजूशन के उपर आपको याद होगा, 245 M का एक section हम लोगों ने पढ़ावा था, right, तो dispute resolution is the newest thing जो आपको पूछी जा सकती है, तो बहुत इसी चाप्टर है, एक बार dispute resolution के उपर आपको question आ सकता है, right, इसके बाद में, दो से तीन question solve करके जाना, interest under 234 B and C, yes, यह बहुत चार माग को आएगा, लेकिन आता जरूर है, और बहुत easy है, तो 234 B और C वाला interest का content देख करके जाना, आपका material material part over हो जाएगा, ठीक है, अच्छा, जब तक के deductions की अगर मैं बात करूँ, जिस पर मैं को लगता है, deductions के उपर independent question पूचा जा सकता है, ATCCH, अगनीवीर अगनीपत scheme, इसके उपर question आ सकता है, इसके बाद में ATCCD, क्योंकि यहां तो आपके knowledge को test किया ही जाता है, इसके बाद में ATJJAA, जो आपका new employment 30% deduction वाला part था, yes, इसके बाद मे ATG, ATD, ATC, यह तीन फेवरेट और, इनके उपर आपको question आ सकते हैं, तो deduction के अगर मैं point of view से बात करूँ, इतने deduction तो आपको बिल्कूल पढ़के जाने है, yes, इतने deduction आपके exam point of view से काम के है, अच्छा जी सर, अब अगर मैं आता हूँ, अगर मैं आता हूँ, कुछ not important topic में से भी आपको कुछ बताना चाहूँ, ठीक है, not so important, but क्या क्या आ सकता है, सबसे पहला chapter बनता है, agree, देखो आप मोटे मोटे तोर पे इतना भी करके चल जाओगे न, तो हो जाएगा, क्योंकि exam में आपको selective study करना पड़ेगा, तो agriculture जो topic है आपका, agriculture topic के अंदर में, आप composite income irrigation, तो agriculture में सिफ दो पार्ट पढ़ लोगे, तो काफी हो जाएगा, ठीक है, इसके अलावा, मैं बात कर सकता हूँ, clubbing की, तो clubbing में आप section 60 पढ़ लेना, transfer of income without transfer of asset, फिर 64 1A, minor का concept पढ़ लेना, और इसके अलावा, cross transfer वाला provision पढ़ना है, और इसके अलावा, gift वाला provision पढ़ है, लेकिन set off में एक जो unique चीज पढ़ना है, वो मेरे को लगता है section 79, section 79 private company को set off कब allowed है, yes, तो वो आपने पढ़ के जाना है, वो आपने क्या करना है, पढ़ के जाना है, इसके अलावा, इसके अलावा, पता नहीं क्यूं, पर दिल इस बार कह रहा है, taxation of buyback पे question आ सकता है, बहुत weird है, yes, amalgamation, demerger और buyback की अगर मैं बात करूँ तो buyback पे question पूछ सकता है, वो आपको यहाँ पे capital gain and exempt दोनों criteria पे decide कर सकता है, इसके लिए, yes or no, तो यहाँ मेरे को लग रहा है कि हाँ, चलो कुछ चीज आ सकती है, अगर मैं बात करूँ advanced tax की, तो advanced tax के अंदर में आप को सबसे पहले जो आ सकता है, वो है due date वाला content और इसके बाद आपको आ सकता है, capital gain and casual income के case में advanced tax का क्या किया जाएगा, वो नी due date के बाद जब भी arise हो, तो उसके next due date पे pay कर देना, कोई भी date ना मिले तो 31st March, तो वो वाला content मुझे ऐसा लगता है, आपको पूचा जा सकता है इसके अलावा, इसके अलावा, advance ruling, advance ruling की अगर मैं बात करूँ, तो आपको पूचे जा सकते है, advance ruling के power क्या है, और advance ruling अगर मुझे withdraw करनी है, तो और advance ruling की applicability, मतलब जिसने लिया है, उसके अलावा भी कोई ले सकता है, क्या, yes, तो यह तीन पार्ट भी अगर आपने advance ruling में कर हो यह, मुझे लगता है, sufficient enough हो जाएगा, कुछ और करनी का ज़रूत नहीं पड़ेगा, yes, इसके अलावा, digital taxation is one such thing, जो मेरे को लग रहा, sorry, important में डालना है, important में डालना है, yes, important में डालना है, VDA, virtual digital taxation, yes, इससे related, आपको जो provision आई है, यह आपको पूरी की पूरी पढ़नी है तो VDA का provision आपको पढ़ना है, और इससे related TDS का provision आपको पढ़के जाना है, बरबर है, VDA पढ़ना है, इससे related TDS का provision पढ़के जाना है, इस साल, तो chapter add हुए है, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो, एक है आपका tax audit, तो मेरे को जो लगता है, initially जो आपको पूछा जाएगा वो tax audit है, जो मैंने 44 AB में cover कर लिया, मेरे को नहीं लगता, पहले ही साल में आपको कोई tax audit का clause पूछ लेगा, क्योंकि ये new attempt है, तो मेरे को नहीं लगता हाल फिलाल में कोई clause आजाएगा, clause अगर आभी गया, तो उसका reference आपको दिया होगा, उतना auditor scope लगा करके आप चेक कर स है, आपको black money से related question देखने को मिल सकता है, ले देके वहाँ पर 4-5 question है, module के अंदर में, अपने class में solve भी करावा है, तो black money आपने एक बार देख करके चले जाना, yes, ये important के अंदर में है, हाँ जी, और कुछ, और कोई topic मैं, हाँ, ने, equalization लेवी topic है, पर मैं उसको इतना importance नहीं दे रहाँ, क्योंकि equalization लेवी digital taxation वो एक ही topic कर दिया गया है, तो VDA का aspect आपको ज्यादा पूचा जाएगा, rather than equalization लेवी, yes, इसके अलावा, इसके अलावा, आपको ध्यान रखना है, DT और IDT में, उन्होंने clear cut identification किया है, कि जो international tax का part है, that is I and T, उसका 30 से 35% है, तो वो रहे गा ही, and don't forget, don't forget कि एक बार, आप क्या करेंगे, judicial updates देख करके जाएंगे, उतने भी judicial update कर लोगे, तो काफी हो जाएगा, और वहां पे तो सीधा facts और conclusion ही दिया वा है, तो आपको एक बार में revise भी हो जाएगा, आपको बता दूँ, DT charts के अंदर में हम लोग ने, लगबग 80 pages के अंदर में 100 मां cover किया है, including international tax, तो उतना देख लेना काम खतम हो Thank you so much, take care.